हेलो नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel sandeep Dubey cgpsc में। देखिए आज हम लोग CGSI के मेंस को लेकर डिस्कशन करेंगे। ठीक, मेंस के Syllabus क्या है, मेंस का Syllabus क्या है, कितना पढ़ना है, क्या क्या पेपर दिलाएंगे, कौन सा आपका प्रायोरिटी था, कौन से विभाग में आपने डाला है, मतलब सूबेदार के, एसआई के, प्लाटून कमांडर की, स्पेशल ब्रांच, तो एक एक करके देखेंगे, समझेंगे। अगर आप इस चैनल में नए होंगे तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब करके रख ले दोस्तों, क्योंकि एसआई का तैयारी तो हम करने वाले हैं। ठीक है, चाहे एमसीक्यू के फॉर्मेट में करें या फिर जैसा भी रहे, ठीक है, या क्लास के फॉर्मेट में करें। एक चीज़, दूसरा चीज़, CGPSC का भी एग्जाम आ रहा है, अधिक से अधिक मॉक टेस्ट लगाइए, रिवीजन करें, एक्स्ट्रा मत पढ़ो, आराम से निकलेगा, धैर्य रखें। और, अ, रही बात कट ऑफ की, तो मैं बता दूं जनरल 50% से 55 नंबर में, 50 से 55 नंबर में थोड़ा सेफ जोन अपने आप को मान सकते हैं, मतलब थोड़ा से बहुत ज़्यादा यार, 20 गुना सिलेक्शन होना है ना, 60,000 में 20 गुना, ठीक, ये सामान्य वर्ग के लिए है। बाकी अलग अलग जो आरक्षित अनारक्षित वर्ग है, आरक्षित वर्ग है, वो 4 से 5 नंबर कम कर लेंगे। ठीक, जैसे मान लो 55 हो गया तो पच-, 50 करो, 50 हो गया तो 55 फीमेल 50 के आसपास आ जाएगा। ठीक, अब स्टार्ट करते हैं आज के Syllabus को। ओके, बात करते हैं। देखो, प्रारंभिक लिखित परीक्षा हुआ, exam pattern कैसा था आपको बिल्कुल पता है। 300 नंबर का पेपर हुआ था, 100 प्रश्न थे। ठीक, अगर आपने 50 प्रश्न सही किया है तो कहीं ना कहीं आप उम्मीद रख सकते हैं आप मेंस में बैठेंगे। मेंस में कितने लोगों का सिलेक्शन होना है तो 20 गुना, यहाँ पर स्पष्ट लिखा है ना नोटिफिकेशन में, मतलब 975 का, 975 का 20 गुना कितना होगा, लगभग 19,500। ठीक है, लगभग आप इसको समझ लेंगे 20,000। ठीक, अब, अब देखते हैं, अगर मान लो आरक्षण 50% में रुक जाता है या फिर भर्ती 50% में होगा, तो एक जनरल कैंडिडेट आराम से 50 नंबर में क्वालिफाई कर, क्वालिफाई कर जाएंगे। अब देखते हैं मेंस के Syllabus को लेके। ठीक है, देखो exam pattern में पहला चरण तो प्रीलिम्स था, दिला दिए भैया, ऐसा कि एग्जाम अच्छा गया हो, कमेंट में बिल्कुल बताइएगा कितना नंबर है। एक चीज़, अब बात करते हैं मेंस के Syllabus में, तो exam pattern क्या है, पहला पेपर तो होगा हिंदी और अंग्रेजी भाषा का। तो देखो ये 200 नंबर का होगा, कितने नंबर का होगा, 200 नंबर का। एक चीज़ हो गया जिसमें हिंदी के एक सौ पचहत्तर, एक सौ पच्चीस नंबर के, एक सौ पच्चीस नंबर के, जबकि इंग्लिश के क्या है, 75 नंबर के इंग्लिश है। इसमें आपको ऑब्जेक्टिव टाइप्स ऑफ क्वेश्चन मिलेंगे, पहला चीज़ तो ध्यान में रखना। लेकिन थोड़ा बहुत आपको इसमें लिखित डिस्क्रिप्शन में देखना पड़ेगा, मतलब लिख के एक एसे वगैरह आएगा उसको लिखना, लिखना पड़ेगा। ठीक, बाकी ऑब्जेक्टिव में ही होगा। माइनस मार्किंग है क्या, बिल्कुल नहीं है। ठीक है, ओके। अगला पेपर होगा सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के। ठीक, तो ये भी 200 नंबर के होंगे। तो सामान्य ज्ञान सामान्य अध्ययन में क्या होगा, एक तो छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान और एक इंडियन लेवल का सामान्य ज्ञान, तो कुल मिला के आपको दोनों को इक्वल प्रायोरिटी देना है। ठीक, अगर मान लो 200 नंबर बोल दिए तो कितना प्रश्न आएगा, 100 प्रश्न तो आएगा ना, दो दो नंबर के हिसाब से। ठीक, अगला, अगला पेपर है एप्टीट्यूड टेस्ट का। मतलब एप्टीट्यूड मतलब क्या होता है, आप सीधा इसे मैथ्स से जोड़ लो, तो मैथ्स मतलब एक लो मैथ्स और उसके साथ ले लो रीजनिंग। तो कुल मिला के इसके भी 50-50 प्रश्न होंगे, ठीक, पचास प्रश्न, पचास प्रश्न होंगे। अब देखो, अगर आपको पोस्ट प्रायोरिटी, मान लो आपने एसआई पर फॉर्म डाला, तीन डाल सकते हैं, एक, एक जो कैंडिडेट है वो तीन फॉर्म डाल सकता है, एक एसआई, मान लो एक सूबेदार डाले और प्लाटून कमांडर, प्लाटून कमांडर, तो आपको ये तीनों पेपर बस दिलाना है, एक दो तीन, मतलब हिंदी, सामान्य ज्ञान, सामान्य ज्ञान और एप्टीट्यूड टेस्ट, समझ गए। मतलब ये तीनों पेपर तो कंपलसरी है भाई। अगर आप जो अभी मैंने बताया एएसआई, प्लाटून कमांडर और सूबेदार, तो इसके लिए तीनों पेपर है। लेकिन अगर आप उप निरीक्षक में रेडियो या अंगुल चिन्ह वाले अगर फॉर्म को फिलअप किए हैं, इस पोस्ट के लिए आपने, इस पद के लिए आपने अपने फॉर्म में डाला है या फिर इसको प्रायोरिटी दिया है, तो आपको चौथा पेपर दिलाना पड़ेगा जो गणित का है, मतलब विज्ञान का है, जिसमें गणित, भौतिक, रसायन तीनों दिखेगा। ठीक, क्या क्या दिखेगा? एक गणित, एक भौतिकी, एक रसायन। यहाँ तक समझे कितने नंबर का होगा? सेम यार, ये भी 200 नंबर का होगा। डिवाइड कैसे होगा? हो सकता है पच्चीस पच्चीस का रहेगा, पच्चीस पच्चीस सॉरी तैंतीस तैंतीस प्रश्न के हिसाब से डिवाइड होगा, या 25 का एक दे दो और बाकी को बढ़ा के दे देंगे, तो इस प्रकार से ये भी रहेगा। ये किसके लिए? रेडियो और अंगुल चिन्ह के लिए। लेकिन अगर आप उप निरीक्षक में साइबर क्राइम भरे हो या कंप्यूटर के विशेष में आपने फॉर्म भरा है ना, तो आपको पांचवा पेपर दिलाना पड़ेगा, कंप्यूटर विज्ञान की परीक्षा। तो मान लो आपने सिर्फ तीन प्रायोरिटी दिया है, एएसआई, सूबेदार और प्लाटून कमांडर, तो आपको केवल तीन पेपर दिलाना पड़ेगा। कौन कौन सा? हिंदी, ठीक, हिंदी इंग्लिश मतलब लैंग्वेज, सामान्य ज्ञान जीएस और मैथ्स एप्टीट्यूड टेस्ट। ये तो आपको इससे ज़्यादा नहीं दिलाना है ना। अगर तीनों जो मैं फॉर्म बताया, जैसे मैंने वही फॉर्म भरा है तो मेरे को बाकी का एग्जाम नहीं देना होगा। अब बाकी का जो और जो प्रायोरिटी दी है ना, जैसे अंगुल चिन्ह और साइबर क्राइम, तो आपको पाँच पेपर दिलाना पड़ेगा दोस्तों, तो ध्यान में रखिएगा इसको, ठीक है। अब देखते हैं, ओके, अब मान लो आपका मेंस पेपर हुआ, क्या हुआ? मेंस पेपर हुआ। तो अगर आपका जब हिंदी का पेपर होगा ना, तो हिंदी का पेपर होगा तो हिंदी के लिए साठ प्रश्न मिलेंगे और एप्टीट्यूड के लिए चालीस प्रश्न मिलेंगे, जिसमें आपको कितना समय मिलेगा? दो घंटा, ठीक। सामान्य ज्ञान के लिए सौ प्रश्न रहेंगे और कितना समय मिलेगा? तीन घंटा। जबकि गणित सॉरी विज्ञान के लिए जिसमें आपको पीसीबी मिलेगा और मैथ्स मिलेगा, तो यहाँ भी आपको दो घंटा मिलेगा। तो कुल मिला के आपका पेपर कितने घंटा का होगा भैया? दो घंटे का होगा। यहाँ पर पूरा चीज़ मेंशन है। ओके, आगे बढ़ते हैं, उम्मीद है समझ गए होंगे। अब देखते हैं मेंस में, मेंस में हिंदी का Syllabus. किसका Syllabus? हिंदी का। देखो हिंदी में आपको भाषा बहुत पढ़ना है, पर्यायवाची विलोम शब्द पढ़ना है, समुच्चारित लेखन शैली, लेखन शैली तो सीखना पड़ेगा ना क्योंकि निबंध आएगा यहाँ पर, संधि विच्छेद, सामासिक पद, लोकोक्ति मुहावरे, बिल्कुल सामासिक और समास विग्रह कुल मिला के, रचनाएं साहित्यकार के बारे में, वाक्यांश शब्द शुद्धि, तत्सम और तद्भव शब्द, क्रिया सकर्मक अकर्मक और पूर्णकालिक क्रिया, ठीक। शब्द शुद्धि देखना पड़ेगा, हिंदी साहित्य का जो काल विभाजन है उसको भी पढ़ना पड़ेगा, और वाक्य शुद्धि, वाच्य पढ़ना पड़ेगा, उपसर्ग और प्रत्यय, और अंततः हिंदी साहित्य का लेखन। मतलब ये आपका मेंस का भी Syllabus है, किसका, एसआई का, साथ ही किसका है भैया, CGPSC का। तो कुल मिला के आप दोनों को एक साथ लेके चल सकते हैं आपस, मतलब अलग नहीं है ये। ओके, अब एप्टीट्यूड के बारे में बात करूँ, मतलब मैथमेटिक्स के बारे में बात करूँ, तो एक टॉपिक है एवरेज का, दूसरा है बहुभुज का, तीसरा है आयात का, ठीक है, हिस्टोग्राम, साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, ऊंचाई और दूरी, लाभ हानि, प्रतिशत, साझेदारी, ठीक, नाव और धारा, आयु संबंधित प्रश्न, समय और कार्य, समय दूरी, बीजगणित, ओके, रेखीय समीकरण का रेखांकन, विभाजन और अनुस्मारक, ज्यामिति, त्रिकोणमिति और पाई चार्ट। मतलब जितना भी मैंने अपने जो टॉपिक बताया है आपको सबको पढ़ना है ना, बिल्कुल एक टॉपिक नहीं छोड़ना है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आपको डायरेक्टली आएंगे ना। और एक चीज़ आपका ये पूरा weightage है कि यही प्रश्न आएंगे, मतलब इससे ही प्रश्न आएंगे, ठीक है। तो पहले क्या होता था, मान लो आप हिंदी पढ़ रहे हैं, थोड़ा बहुत इंग्लिश भी पढ़ लिए, एक सेक्शन को छोड़ सकते थे, लेकिन आपको कोई सेक्शन नहीं छोड़ना है भाई, क्योंकि हर एक प्रश्न का इंडिविजुअल एग्जाम होगा। ओके, अब बात करते हैं जनरल नॉलेज के विषय में, ठीक। तो जनरल नॉलेज में क्या पढ़ना भैया, Current affairs तो आएगा यार, थोड़ा बहुत Current affairs पाँच से छः प्रश्न जैसे हमेशा देखने मिलता है, यहाँ भी देखने मिलेगा। अब भारत के संबंध में क्या होता है, देखो छत्तीसगढ़ के संबंध में पूरा जानकारी, मतलब छत्तीसगढ़ से संबंधित इतिहास के प्रश्न ज़्यादा होंगे, Current affairs होंगे। और भारत के संबंध में क्या होगा, भारत का जो स्थिति है, उनके पड़ोसी राज्य, ये चीज़, संविधान, खेल, संस्कृति, महत्वपूर्ण घटनाएं, पुरस्कार, सम्मान, भूगोल, इतिहास, मतलब सभी चीज़ को कवर कर देंगे, ठीक। आर्थिक सर्वेक्षण, ठीक, राजनीतिक और राष्ट्रीय मामले, राजनीति, ठीक है, सामान्य राजनीति और Current affairs, साथ ही वैज्ञानिक अनुसंधान। तो ये आपका जीएस का पार्ट है। अब मान लो कोई स्पेशल ब्रांच भरा है, ठीक, तो जो भाई स्पेशल ब्रांच भरे हैं तीन पोस्ट के अलावा बाकी जो करेंगे उनको फिजिक्स भी देखने मिलेगा ना, सामान्य विज्ञान। उसमें क्या है, मतलब विद्युत गति, विद्युत धारा और मतलब विद्युत धारा, चुंबकत्व, ठीक है, मापन और उसके मेजरमेंट और उसके जो यूनिट होते हैं इकाई, उसको, तरंग, ऑप्टिक्स, ठीक है, रोटेशन मोशन, है ना, और, और क्या दिखेगा यहाँ पर आपको दिख रहा होगा परमाणु और नाभिक, ठीक, रेडिएशन, शक्ति और कार्य, ओके, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, काइनेटिक, ग्रेविटेशन, ठीक है, alternating current, law of motion, मतलब जितने भी फिजिक्स के जो Syllabus है ना, अब देखो यहाँ पर कई Syllabus आपको ना इंजीनियरिंग जैसे दिखेगा, तो थोड़ा डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। ऊष्मागतिकी, बल्क मैटर, इसको देखना पड़ेगा ना, ऊर्जा, कार्य और शक्ति, और आपको मिलेगा द्रव्य, solid, rigid body, kinetic theory हो जाए ना, मतलब गतिज ऊर्जा, इसके संबंध में प्रश्न आएंगे, और थर्मल मैटर के संबंध में प्रश्न आएंगे। तो ये सब चीज़ तो आपके बायो का Syllabus, साइंस का Syllabus है, मतलब फिजिक्स का। ये रहा केमिस्ट्री Syllabus. तो केमिस्ट्री Syllabus में क्या है, आप जितना पढ़ते हैं, जैसे रासायनिक समन्वयता, ठीक, सॉल्यूशन मतलब विलयन, है ना, सॉलिड स्टेट मतलब क्या होता है कि ठोस अवस्था क्या होता है, आ, विद्युत रसायन, ओके, बहुलक, ठीक, सरफेस केमिस्ट्री मतलब क्या होता है, सतह रसायन, biomolecules, state of matter, gases के बारे में देखना पड़ेगा, ब्लॉक्स देखना पड़ेगा, मतलब एसपीडीएफ ब्लॉक जो होता है ना उसके बारे में देखना पड़ेगा, परमाणु की संरचना हो गया, फिनॉल वगैरह देखना पड़ेगा, ईथर, एल्कोहल, ये जो स्पेशली लिखा है ना एल्कोहल, तो एल्कोहल कैसे बनाता है, ये सब मेथड को आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, ठीक। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, एल्डिहाइड को देखना पड़ेगा, कीटोन है, हेल हेलोजन है, एल चैल्कोजन है, ये सब चीज़ को देखना पड़ेगा। ऑर्गेनिक कंपाउंड मतलब एक होता है ऑर्गेनिक कंपाउंड, एक होता है इनऑर्गेनिक कंपाउंड। तो देखो एक कार्बन से संबंधित रहता है, ये कार्बन और हाइड्रोजन से संबंधित हाइड्रोकार्बन बोलते हैं, और जिसमें हाइड्रोकार्बन नहीं होते जैसे सल्फर हो गया, ऑक्सीजन हो गया और बाकी बहुत सारे चीज़, तो वो इनऑर्गेनिक में आ जाएगा, तो उसको पढ़ना पड़ेगा। ओके, अगर आप क्राइम ब्रांच में भरे हैं जिसमें आपको पाँचवा नंबर का भी पेपर दिलाना है, तो कंप्यूटर का भी Syllabus है, तो उसमें संबंधित कंप्यूटर के संबंधित में इतिहास, बेसिक जानकारी, उपकरण के बारे में देखना पड़ेगा, उपयोग, कंप्यूटर का उपयोग, internet and communications, M S Word, Excel, इसको जानना पड़ेगा, hard hardware and software, okay, और जो यहाँ पर डिफरेंट टेक्नोलॉजी भी वेब पब्लिश, जो वेब अभी वर्तमान में पब्लिश किया जो करेंट है उसको देखना पड़ेगा, और देखना डाटा मैनेजमेंट सिस्टम देखना पड़ेगा, विंडोज़ विंडोज़ देखना पड़ेगा कि वर्तमान में विंडो टेन है या विंडो ट्वेल्व है, सारी चीज़ें। और बुलियन एल्जेब्रा मतलब यहाँ से कंप्यूटर में ना मैथमेटिक्स भी होता है, वहाँ से भी प्रश्न आएंगे। ओके ओके, एक बार फिर से थोड़ा रिकैपिटलाइज कर देते हैं। देखो हिंदी भाषा में 125 नंबर और 75 अंक के इंग्लिश और हिंदी के ग्रामर के प्रश्न आएंगे। आपको समझ आ गया। आपको तीन पेपर दिलाने हैं, जैसा मैंने बताया, सामान्य भाषा, सामान्य ज्ञान, एप्टीट्यूड टेस्ट। पूरा Syllabus एक बार देखें तो अब कितना हो गया तीन पेपर, तीन पेपर मतलब दो दो सौ नंबर का, दो दो सौ नंबर का, ठीक है, कितना हो जाएगा छः सौ नंबर। ओके, यहाँ तक तो समझ गए। उसके बाद आपका होगा फिजिकल, वो कितने नंबर का होगा, तीन सौ नंबर का। तो छः सौ में तीन सौ को जोड़ोगे तो कितना आएगा भैया, नौ सौ। ठीक, फिजिकल में क्या क्या है भैया, ऊंची कूद, ठीक, साठ नंबर, लंबी कूद साठ नंबर, सौ मीटर दौड़ साठ नंबर, पंद्रह सौ मीटर दौड़ साठ नंबर और गोला फेंक साठ नंबर। तो सबको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन सौ नंबर। ठीक, प्रीलिम्स का नंबर जुड़ेगा क्या? <laughs> बिल्कुल नहीं जुड़ेगा भैया। कोई देखो इसको आप क्वालिफाई भी कर जब जाते हैं ना, मान लो प्रीलिम्स में एक सौ आपने पचपन लाया, ठीक, या फिर एक सौ पंचानवे लाया या एक दो सौ पचास लाया, आपको तो सिर्फ क्वालिफाई करने से मतलब है, चाहे कितना नंबर ला रहे हैं, बाउंड्री में कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। हाँ, अगर ज़्यादा नंबर आते हैं तो कॉन्फिडेंस बढ़ता है, नो डाउट, लेकिन आप बाउंड्री लाइन पर भी है और आप क्वालिफाई कर गए तो आप ना इतना चिंतित मत होइए भैया, फिर मेहनत करो, फिर आपको मेंस को तो अच्छा करना है ना। तो 600 नंबर में आप एकदम अच्छे से तैयारी करके आप 400 से 500 नंबर ले आओ ना यार, बात खत्म हो जाएगा। और अंततः 100 नंबर का क्या होगा, इंटरव्यू। तो मेरिट जो बनेगा वो 1000 नंबर में बनेगा। यहाँ तक समझ आया होगा, उम्मीद है।
एक चीज़ ना विशेष करके ध्यान रखना, जो हिंदी का जो सामान्य भाषा का पेपर होगा ना, जैसे हमने देखा अभी तक, तो ये दो घंटे का होगा, जबकि जीएस का पेपर कितना होगा, वो भी दो, वो तीन घंटे का होगा। तो जीएस का पेपर तीन घंटे का, जबकि हिंदी का पेपर कितना, दो घंटे का। ओके, जीएस के पेपर में क्या क्या रहेगा, जैसे छत्तीसगढ़ और भारत का जितना भी Current affairs है वो सब आ जाएगा, जिसमें इतिहास, कॉन्स्टिट्यूशन, ये सारी चीज़ें हैं। ओके, वैसे तो पूरा देख लिए, लेकिन एक बार पीडीएफ के फॉर्मेट में देख लेना। Telegram link को ज्वाइन कर लेना दोस्तों, इसको मैं आपको उसमें शेयर कर दूंगा, डाउनलोड करके एक बार देख लेना। फिर भी मैं बता दूं भाई, कुल मिला के बहुत सारे चरण हैं यार। कितने चरण हैं? पहला चरण शारीरिक दक्षता हुआ, फिर लिखित पेपर हो गया, अब दो चरण तो पूरा हुआ। अब दो में आपको क्या है कैसा है, पहले में तो भाई बहुत सारे लोग कट गए, दूसरे में भी बहुत सारे लोग कट जाएंगे, लगभग बीस हज़ार स्टूडेंट बचेंगे। कट ऑफ के लिए मैं बात कर, बार बार बोल रहा हूँ कि आप बिल्कुल पैनिक मत होइए, अगर पचास से ज़्यादा नंबर है तो आप कहीं ना कहीं सेफ है। ओके, तीसरा चरण में मेंस होगा, मेंस का पूरा Syllabus देखें। उसके बाद चतुर्थ चरण में क्या होगा, चयन सूची जारी होगा। और पांचवा चरण में क्या होगा, फिर आपका होगा शारीरिक परीक्षा, थोड़ा भी देखेंगे कैसे कैसे नंबर डिस्पैच होगा इसमें। उसके बाद अंतिम चरण है साक्षात्कार, जबकि बोनस नंबर का यहाँ पर कोई ज़्यादा प्रावधान नहीं, मुझे नहीं लगता फिलहाल तो। तो ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। ऊंचाई, अब चूंकि ये तो हमारा पहला चरण था तो हो गया, तो भैया जितना ऊंचाई होना चाहिए था वन सौ एक सौ अड़सठ बिल्कुल हो, हुए होंगे, जितने तिरसठ हज़ार कैंडिडेट जो अप्लाई किए हैं। कुछ सब चीज़ होने के बावजूद, शिक्षा में बेहतर होने के बावजूद भी उन लोग डिस्क्वालीफाई कर गए होंगे। तो ये सारी चीज़ें तो है ही है। लिखित पेपर हो गया, बीस गुना छात्रों का अब सिलेक्शन होना है। अब, अब वेट ये करते हैं कि कब तक होगा, कि रिजल्ट कब तक आएगा, ये सारी चीज़ों को देखना होगा। लिखित परीक्षा पूरा देखा हमने, दो सौ नंबर का दो घंटा पचहत्तर और एक सौ पच्चीस नंबर, ठीक। सामान्य ज्ञान तीन घंटे का भैया सभी को अनिवार्य है, माइनस मार्किंग बिल्कुल नहीं है। फिर मैथ्स होगा, ये तीनों को आपको कंपलसरी है, एसआई, सूबेदार, प्लाटून कमांडर। जबकि अगर आप विशेष ब्रांच भरे होंगे ना तो आपको दोनों पेपर दिलाना पड़ेगा, उसमें भी क्राइम ब्रांच में पांचवा पेपर दिलाना पड़ेगा, ठीक है। ओके, आगे देखते हैं चयन सूची, फिर क्या होगा, फिर मेरिट लिस्ट जारी होगा, ठीक, अलग अलग पद के लिए। ओके, फिर क्या होगा, अब देखो, अब बीस हज़ार लोग हैं ना, तो बीस हज़ार में बाकी की छटनी हो जाएंगे, सिर्फ पाँच हज़ार लोग बचेंगे। किसके लिए? फिजिकल के लिए, ठीक। तो अभी फिजिकल तैयारी कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है भाई पढ़ाई को पहले प्राथमिकता दें, देन जैसे आपको लगता है कि हो रहा है तो आप फिजिकल का तैयारी करें और धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा पैमाने में करते रहें, ठीक है। अगला चरण क्या होगा, जैसे हमने देखा तो पहले बीस गुना, ओके, फिर पाँच गुना। और वीडियो को भाई अंत तक देखें ना, बिना स्किप करें, यहाँ तक समझे, आगे बढ़ते। ओके, जैसे आपका मेंस हुआ, मेंस निकला तो आपके बाद फिजिकल होगा, शारीरिक परीक्षा होगा। पांचवा चरण है साठ नंबर, साठ नंबर, साठ नंबर, साठ नंबर, साठ नंबर, ऊंची कूद, लंबी कूद, गोला फेंक, सौ मीटर, पंद्रह सौ मीटर, ठीक। अब बता दो इसमें, इसमें आपको पास होना अनिवार्य है भैया, आपको तीस नंबर लाना है।
सॉरी तीस परसेंट लाना है। कितना में? देखो सौ नंबर, सॉरी तीन सौ नंबर का होगा, तीन सौ नंबर का तीस परसेंट निकालो तो कितना आएगा, नब्बे। तो तीन सौ में आपको नब्बे नंबर लाना होगा तभी आप क्वालिफाई करेंगे, अदरवाइज सब फेल हो जाएंगे। तो पाँच हज़ार लोगों में जो नब्बे नंबर से ज़्यादा लाए, वैसे तो ज़्यादा लाना पड़ेगा, जो नब्बे से कम लाए वो तो ऑटोमेटिक डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। तो आपको नब्बे नंबर से ज़्यादा लाना पड़ेगा, इसको भी ध्यान में रखिएगा ना। लेकिन एक चीज़ याद रखना, जो उप निरीक्षक कंप्यूटर में साइबर क्राइम के एग्जाम दिए हैं वो उपरोक्त प्रतिस्पर्धाओं में केवल क्वालिफाई हो करना होगा उनको। अब देखो भाई, इसमें आपको दो सौ नंबर का ज़्यादा प्रश्न देना है, तो आप मात्र क्वालिफाई भी हो जाएंगे ना, तो आप कोई इशू नहीं है, ठीक। देन उसके बाद क्या होगा, छठा चरण होगा इंटरव्यू का, सौ नंबर का है, मिनिमम नंबर तो नहीं पता, लेकिन आपको कम से कम साठ से सत्तर नंबर लाने चाहिए आपके मेरिट लिस्ट के लिए। अच्छा, अब मैं बोनस अंक के लिए बोल रहा था ना, थोड़ा मैं गलत बोल रहा था। एक्चुअल में ना राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय जो स्तर पर खेलकूद जो प्राइवेट अभ्यर्थी हैं उनको दस नंबर अतिरिक्त नंबर दिया जाएगा, ठीक है। तब दिया जाएगा जब आप चयन सूची में आपका नाम आए ना, ये भी ध्यान में रखिएगा। एक चीज़ ध्यान रखना, जैसे जो कंप्यूटर और साइबर क्राइम के एग्जाम दे रहे हैं ना, उनका मेरिट सूची अलग से जारी तो जारी होगा, जिसमें आपका लिखित परीक्षा होगा, साक्षात्कार होगा और बोनस अंक होंगे। ये इसको ध्यान में रखना, इसमें आपका फिजिकल का कोई मार्किंग नहीं होता, ठीक। और एक चीज़ ध्यान में रखना, मान लो कोई तीस साल में तीस साल में एसआई बना है, ठीक, ये तीस साल मतलब ये तीस साल का है, लेकिन ये तीस साल एक महीने का है, तो इनको प्राथमिकता दी जाएगा जो ज़्यादा उम्र के हैं, इसको भी यहाँ पर मेंशन किया है। अब देखिए, बहुत सारे लोगों का प्रश्न होता है ना भाई, तीस नंबर कैसे लाएंगे, मतलब क्या कितना लंबा गोला फेंकेंगे, दौड़ेंगे, कितना सेकेंड में दौड़ेंगे, तीस नंबर आएगा, ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आएगा। तो मैं आपको यहाँ पर मेंशन कर दूँ, अगर आप बारह फीट तक या फिर साढ़े तीन पॉइंट छः छः मीटर है ना तक तक अगर आप फेंकते हैं, सॉरी कूदते हैं, मतलब जंप करते हैं, तो आपको कोई नंबर नहीं मिलेगा। मतलब आपको जंप करना है मिनिमम नंबर के लिए ना, तो वो चौदह फीट है, कितना नंबर मिलेगा, बारह। सोलह फीट जंप करेंगे तो चौबीस, सत्रह में छत्तीस, अट्ठारह में अड़तालीस और उन्नीस फीट में साठ नंबर, ठीक। अगर ऊंची ये लंबी कूद है, ये तो ये कैसी है, इसके लिए तीन प्रयास दिया जाएगा ना भैया, ये लंबी कूद है। अब एक होता है ऊंची कूद, तो इसके लिए अगर आप आठ फीट मतलब ढाई मीटर के आसपास, तो आपको कोई नंबर नहीं मिलेगा, तो कम से कम आपको दस फीट तो करना ही पड़ेगा ना लंबी कूद, तो बारह नंबर मिलेगा। और बारह फीट के लिए चौबीस नंबर, तेरह फीट के लिए बाकी ऐसे करके डिस्पैच हुआ छत्तीस नंबर, अड़तालीस, फिर साठ। अगर आप पंद्रह फीट जंप करते हैं ना तो आपको कितना नंबर मिलेगा भैया, साठ नंबर, ठीक है। तो देखो ये मैं आपको बता दूं, ये महिलाओं का है ना, ये पुरुषों का है। अभी हमने देखा ना, जैसे मान लो आप बारह मीटर दौड़े, बारह मीटर जंप किए, कोई नंबर नहीं, या आठ मीटर जंप किए, कोई नंबर नहीं। लेकिन जब आपको मिनिमम नंबर बारह चाहिए ना, तो आपको चौदह फीट जंप करना पड़ेगा, जबकि महिलाओं को दस फीट। तो इसको ध्यान में रखिएगा। बाकी आपके सामने है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए या टेलीग्राम जाके इसको डाउनलोड कर लेना।
ओके, उसके बाद ऊंची कूद पुरुष और महिला, तो मैं बता दूं सबके लिए तीन प्रयास दिए जाएंगे ना भाई अधिकतम ना। अब देखो मान लो आप चार फीट ऊपर जंप करें, नंबर मिलेगा क्या नहीं, जबकि महिलाओं के लिए तीन फीट में कोई नंबर नहीं। जबकि अगर आप पुरुष हैं और चार फीट से ज़्यादा जंप करते हैं, चार फीट दो इंच तो बारह नंबर, चार फीट चार इंच चौबीस नंबर, चार फीट छः इंच छत्तीस नंबर, चार फीट आठ इंच अड़तालीस नंबर, जबकि चार फीट दस इंच मतलब लगभग पाँच फीट के आसपास वन पॉइंट फोर सेवन मीटर, तो आपको साठ में साठ नंबर मिलेगा। जबकि महिलाओं के लिए तीन फीट दो इंच में बारह, तीन फीट चार इंच में चौबीस, तीन फीट छः में छत्तीस, तीन से आठ, तीन फीट आठ इंच में अड़तालीस और लगभग तीन से तीन फीट दस इंच मतलब वन पॉइंट वन सेवन मीटर या अधिक में आपको साठ नंबर मिलेगा। तो आपको ये सबको नोट करके रख लेना भैया, क्योंकि आप सब चीज़ ध्यान में रखिएगा। गोला फेंक के बारे में बात करूँ, ठीक, तीन प्रयास दिया जाएगा, साठ पाउंड का सोलह पाउंड का ही रहेगा वजन इसका, जबकि महिलाओं के लिए आठ पाउंड का रहेगा। ठीक है, अगर पुरुष चार मीटर फेंकते हैं तो कोई नंबर नहीं, <clears throat> पाँच मीटर में कितना नंबर मिलेगा बारह, छः मीटर में चौबीस, बढ़ा के फेंक सकते हैं, सात मीटर में छत्तीस, आठ में अड़तालीस, जबकि नौ मीटर में पूरा पूरा। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, महिलाओं में चार मीटर में कोई नंबर नहीं, आठ मीटर फेंकते हैं बारह नंबर, छः मीटर में चौबीस नंबर, जबकि सात मीटर में छब्बीस, आठ मीटर में छियालीस और नौ मीटर में साठ, जबकि यहाँ पर नौ मीटर से अधिक में साठ। ओके, ज़्यादा अंतर नहीं यहाँ पर। ओके, अब सौ मीटर दौड़ के बारे में बात करूँ तो अगर आप बारह दशमलव पाँच मीटर के से कम लेते हैं, अच्छा सॉरी इतना से कम लेते हैं तो आपको कितना मिलेगा, आपको साठ में साठ मिलेगा भैया, मतलब बारह बारह सेकंड में दौड़ते ना पूरा पूरा नंबर। लेकिन आप साढ़े तेरह में दौड़े तो अड़तालीस नंबर, साढ़े चौदह में छत्तीस नंबर, साढ़े पंद्रह में चौबीस नंबर, साढ़े सोलह में बारह नंबर और साढ़े साढ़े सोलह से ज़्यादा में आपको कोई नंबर नहीं मिलेगा। एक चीज़, जबकि महिलाओं में अगर वो साढ़े चौदह मिनट में दौड़ती तो पूरा पूरा, फिर धीरे धीरे कम होते नंबर कम होगा। और लास्ट में ये भी देखेंगे ना कि आप अगर फिजिकल में फिट नहीं होना तो आप कैसे कर सकते हैं। ओके, बात करते हैं पंद्रह सौ मीटर के बारे में बात करो। अगर पंद्रह सौ मीटर को आप पाँच मिनट चालीस सेकंड में दौड़ते हैं तो आपको कोई नंबर नहीं मिलेगा, इससे ज़्यादा समय लिए कोई नंबर नहीं मिलेगा। लेकिन पाँच मिनट चालीस सेकंड अंततः पूरा कर लिए दौड़ तो आपको लगभग बारह नंबर मिलेगा। और अगर पाँच मिनट में दौड़ ली तो साठ नंबर मिलेगा, पाँच मिनट दस सेकंड में अड़तालीस, जबकि पाँच मिनट बीस सेकंड में छत्तीस, पाँच मिनट तीस सेकंड में चौबीस, पाँच चालीस में अभी देखा बारह। जबकि महिलाओं के लिए क्या इसमें एक ही प्रयास है ना, अगर आपको साठ में साठ लाना है तो छः मिनट में दौड़ो, छः मिनट दस सेकंड में अड़तालीस नंबर, छः मिनट बीस सेकंड में छत्तीस, छः मिनट तीस सेकंड में चौबीस, छः मिनट दस सेकंड में चालीस से चालीस सेकंड में बारह, जबकि छः चालीस से ऊपर अगर दौड़ते हैं तो कोई नंबर नहीं। तो अगर मान लो आपका फिजिकल कमज़ोर है, सबसे वर्स्ट कंडीशन लेके चलते हैं, मान लो आप पाँच मिनट से पहले दौड़े तो पाँच मिनट से मतलब पाँच चालीस के आसपास दौड़े तो बारह नंबर सबसे मिनिमम जोड़ो, ठीक। अब महिलाएं सिर्फ सेम वही केस महिलाओं में होगी, ठीक है। और आप सौ मीटर, सौ मीटर को लोग तो कर लेते हैं, तो मैं मान के चलता हूँ चौबीस नंबर, पंद्रह पाँच में दौड़ लेंगे तो बारह प्लस चौबीस, ठीक।
गोला फेंक में अगर बात करूँ, गोला फेंक में तीन प्रयास हैं, तो मैक्सिमम कितना फेंक सकते हैं, छः मीटर मान लो फेंक देते, यहाँ भी चौबीस नंबर, तो चौबीस चौबीस और बारह, ठीक, मिनिमम नंबर लेके चल रहा हूँ ना दोस्त। उसके बाद अगर बात करूँ ऊंची कूद में, अगर आप चार फीट वन मिनट ना, चार फीट चार इंच जंप करें तो आपको फिर चौबीस नंबर, ठीक है। तो और एक, एक इवेंट बच जाता है, कौन सा इवेंट बच जाता है, ये इवेंट है ये वाला ऊंची कूद, तो बारह चौबीस, अगर आप ऊंची कूद कर लिए कितना, सोलह फीट, तो आप चौबीस नंबर ले लिए, मतलब चौबीस को चार से गुणा कर दो, चौबीस को चार से मल्टीप्लाई कर दो, कितना आएगा, चार चौक सोलह, हासिल को एक, चार एकम चार दुनिया आठ एक नौ, और उसमें बारह, तो आपको मिनिमम इतना नंबर लाना है, आप मात्र क्वालिफाई हो जाएंगे, या इसमें ज़्यादा ला के दौड़ में फेल हो जाएंगे तब भी आप क्वालिफाई हो जाएंगे। मतलब पांचों को मिला के, पांचों को मिला के आपको नब्बे नंबर लाना है, किसी में भी ज़्यादा लाओ कोई इशू नहीं है, इसको आप अपने जहन में डाल लेना। ऐसा नहीं है कि आपको पाँच मिनट चालीस मिनट में दौड़ना ही है, पर ये सारी चीज़ें हैं। और सेम यही कंडीशन महिलाओं के भी लागू होगा, आप मिनिमम में बारह से चौबीस नंबर के बीच में अपना नंबर रखो। अगर आप ज़्यादा फिजिकली रूप से एक्टिवेट नहीं हो, मतलब भाई एक तो समय भी हो गया है, लोग पाँच साल में अलग फिटनेस लेवल था, वर्तमान में अलग फिटनेस लेवल है, तो आप मिनिमम नंबर के लेके चले, मिनिमम, मिनिमम से थोड़ा मॉडरेट चले, चौबीस नंबर को लेके चले, तो आपको अच्छा से अच्छा नंबर मिलेगा। तो अगर भाई तीन सौ नंबर में, सॉरी तीन सौ नंबर में एक सौ पाँच, एक सौ छः ले आएंगे ना, तो ठीक है, नहीं है फिजिकली फिट, लेकिन हाँ हो जाएंगे भविष्य में। तो इन, इन परिस्थितियों में आपको मेंस में ज़्यादा फोकस करना है, तो मेंस इसलिए आपके लिए महत्वपूर्ण है। पूरा करेंगे Syllabus को और कोशिश करेंगे जितना अधिक से अधिक हो सके, ठीक है। और कुछ जो बच गया है मैं बता दूं, और यहाँ पर मेरा एज के बारे में मेंशन हुआ है, तो खैर ये एज के बारे में तो आपके सामने है, देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और देन उसके बाद पूरा सब चीज़ होने के बाद मेरिट लिस्ट जारी होगा एक नं-, एक हज़ार नंबर में, वहाँ से आपका फिर चयन होगा। फिर आप एसआई बनेंगे या सूबेदार बनेंगे या स्पेशल कमांडर बनेंगे या क्राइम ब्रांच के अधिकारी बनेंगे। तो कुल मिला के कहीं ना कहीं आपको अधिकारी बनना है। नौ सौ पचहत्तर लोगों का चयन होना है। मेहनत करो बिना रुके। तब इतना ये पूरा Syllabus था और उम्मीद है समझ आया होगा। पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।